Hi and welcome to the High Priestess Tarot. आप सब लोगों का बहुत ज़्यादा स्वागत है। आई होप आप सब खुश हो, हेल्दी हो, अपना ख्याल रख रहे हो। सो लेट अस सी, आज हम लोग वापस आ गए हैं एक और ज़ोडिएक रीडिंग के साथ। आज मैं बात करूंगी मेरे AQUARIUS के बारे में। सो, अगर आपके चार्ट में कहीं पे भी AQUARIUS है, आप ये रीडिंग बिल्कुल देख सकते हैं, ये आपको रेजोनेट कर सकता है। बट AQUARIUS याद रखना, ये एक general reading है, सो जितना रेजोनेट करे उतना ही लेना इस रीडिंग से। एंड मेरे बारे में जो भी इन्फॉर्मेशन अगर चाहिए आपको, वो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा, आप जाके देख सकते हैं। सो लेट अस सी, शुरू करते हैं AQUARIUS आपके यूनिवर्सल Messages के साथ। उसके बाद हम लोग देखेंगे आपका लव सिचुएशन, आपके करियर, फाइनेंसेस एंड बाकी का सब कुछ। So let us see universe messages क्या है AQUARIUS के लिए for DECEMBER 15th to DECEMBER 31st. Okay, we have dry desert reversed. Spirit messages for AQUARIUS. मुझे अचीवमेंट सुनाई दे रहा है, स्लो एंड स्टेडी। ओके, आप कुछ, अ, बहुत टाइम से प्रे कर रहे हो, मैनिफेस्ट करने की कोशिश कर रहे हो। आई सी दैट, uh, आपका वो मैनिफेस्टेशन पूरा हो रहा है, बट, um, या तो वहाँ पे थोड़ा सा और टाइम च-, uh, लगेगा उस मैनिफेस्टेशन या उस, उस विश को पूरा होने में AQUARIUS, या फिर अभी डिवाइन टाइमिंग नहीं है या अभी टाइम नहीं आया है कि उस, उस मैनिफेस्टेशन को पूरा किया जाए। That is something spirit wants you to know. So whatever आप चाह रहे हो यहाँ पे, जो भी आप ड्रीम्स या विश कर रहे हो वो पूरा बिल्कुल होगा, बट उसमें थोड़ा सा और टाइम लगेगा या फिर, अ, उसमें थोड़े से और डिलेज होंगे। I am seeing AQUARIUS DECEMBER 15 से DECEMBER 31st के बीच आप काइंड ऑफ, um, कुछ शुरुआत कर रहे हो। अब कुछ लोगों के लिए ये रिलेशनशिप है, कुछ लोगों के लिए ये कोई आपका बिजनेस है, कुछ लोगों के लिए ये कोई चैरिटी वर्क हो सकता है, कुछ टैलेंट, कुछ passion, um, I don't know exactly what, but definitely आप कुछ शुरू कर रहे हो for the first time. And ये जो भी आप कर रहे हो इससे आपको बहुत ज़्यादा सेटिस्फैक्शन मिल रहा है। सो अगर ऑलरेडी आपके माइंड में आइडियाज़ है, अगर आप ऑलरेडी सोच रहे थे बहुत टाइम से कुछ शुरू करने की, दिस इज़ द टाइम कि आप करें, आप बिल्कुल करें, बिना डरे बिना सोचे।
I also see something to do with the water energy is very very dominant. कुछ लोग यहाँ पे वाटर मैनिफेस्टेशन करते हो, वाटर के साथ काम करते हो, या फिर you need a lot of water, you know, stay hydrated, या फिर आपका जो एनर्जी है that is lacking something. आपका एनर्जी बहुत टायर्ड है, AQUARIUS, आप टायर्ड हो, इमोशनली ड्रेन्ड हो आप। So try to put into yourself, खुद के ऊपर इन्वेस्ट करने की कोशिश करो DECEMBER में। Um, खुद के लिए कुछ करो, खुद को पैम्पर करो या खुद का प्रॉपर सेल्फ केयर करो, सेल्फ लव प्रैक्टिस करो, because I see a lot of draining energies. Like, uh, आप कुछ ऐसा कर रहे हो या मे बी आपका सर्कमस्टांस <clears throat> या फिर आपका सिचुएशन ऐसा है लाइफ में दैट आप इमोशनली काफ़ी ज़्यादा थके हर, हारे महसूस कर रहे हो, इमोशंस आपके काफ़ी ज़्यादा ड्रेन्ड है, काफ़ी ज़्यादा I am kind of feeling very like as if आपके इमोशंस के ऊपर बहुत ज़्यादा अत्याचार हो रहा है, ठीक है। एंड ये लव में हो सकता है, फ्रेंडशिप, फैमिली, कुछ भी हो सकता है। सेल्फ लव भी हो सकता है कि आप सेल्फ लव प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो, सेल्फ केयर प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो, आप प्रॉपरली अपने बॉडी का, अपने माइंड का ध्यान नहीं रख रहे हो, अपने डाइट को एक बार चेक करो, आपके वाटर कंजम्पशन को एक बार चेक करो। Some of you maybe you have a alcohol problem, आप अल्कोहल ले रहे हो या कुछ ऐसे हैबिट्स है जो आपके सेहत के लिए बिल्कुल हानिकारक है, उस पर आपको चेक करना, चेक डालना बहुत इंपॉर्टेंट है। यू आर चेकिंग इट कि आप कुछ एक्सेस नहीं कर रहे हो unnecessarily. Um, I'm also hearing uh, that किसी का यहाँ पे somebody, um, somebody's grandmother spirit is here. That is very random, but अगर किसी ने अपने ग्रैंड मदर को खोया है रिसेंटली, उनका स्पिरिट है uh, जो आपका ख्याल रख रहे हैं। Um, अगर ऐसा नहीं है आपके साथ, then I feel that um, कुछ लोगों के लिए आपके कोई स्पिरिट एंजल है जो आपके ऊपर uh, ध्यान रख रहे हैं DECEMBER में, जो आपका ख्याल रख रहे हैं, जो आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए ये आपके बच्चों को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। कोई स्पिरिट एंजल है जो आपके बच्चों को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। सो, कुछ लोग अगर आप प्रेग्नेंट हो, आपके, आपका जो बच्चा है वो प्रोटेक्टेड है। um, कोई आपका कोई एंसेस्टर उन्हें प्रोटेक्ट कर रहे हैं उस बच्चे को जो है। एंड अगर आप पेरेंट्स हो, आपका कोई भी बच्चा है आपके घर में, वो बच्चा प्रोटेक्टेड है। Is something I am hearing.
I'm hearing very weird ideas like um, Aquarius, first of all, इस दौरान like DECEMBER 15th to DECEMBER 31st आपका जो एनर्जी है uh, वो बहुत ज़्यादा क्रिएटिव है। आप कुछ ऐसा कर रहे हो जो आपके आसपास के लोग सोच भी नहीं सकते या कर ही नहीं रहे हैं। लाइक अगर आपको कोई ग्रुप प्रोजेक्ट दिया जा रहा है, आई थिंक ग्रुप नहीं, अगर आपको कुछ प्रोजेक्ट दिया जा रहा है, आई थिंक आप एक इतना क्रिएटिव प्रोजेक्ट बना रहे हो कि लोगों को लाइक लोग दंग रह जा रहे हैं। अगर आपको कुछ काम दिया जा रहा है, आई थिंक उसको करने का आप कुछ और ही उपाय निकाल रहे हो जिससे आपका बहुत ज़्यादा टाइम, पैसा, मेहनत बच रहा है। सो, इस दौरान आई सी दैट आप बहुत ही ज़्यादा क्रिएटिव हो एंड उस क्रिएटिवनेस के चलते आपका बहुत ज़्यादा काइंड ऑफ हेल्प हो रहा है, चाहे वो फिनेंशियल हो, टाइम हो, एफर्ट हो आपका, आपको हेल्प मिल रहा है। That is something I am seeing. And जो लोग यहाँ पे किसी चीज़ का वेट कर रहे हो या आपका कोई विश है, मैनिफेस्टेशन है जो आप पूरा करना चाह रहे हो, स्पिरिट इज शोइंग दैट उसके लिए और थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ेगा, आपको और थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। ठीक है, चीज़ें इतनी आसानी से नहीं हो सकता, स्पेशली अगर ये डिवाइन टाइमिंग नहीं है तो डिले तो ऑब्वियसली होगा ही। Okay, if that makes sense. So let us move on AQUARIUS and देखते हैं आपके लिए आपका Love Messages क्या है for DECEMBER। Love messages for the AQUARIUS out there. Okay, we have the Ace of Swords. Love messages, Spirit. We have the Death energy. I'm feeling AQUARIUS like DECEMBER में आप kind of आप kind of बहुत मेहनत कर रहे हो, टायर्ड हो, आपका जो हर दिन बिजी चल रहा है आपका, एंड आप बोल कम रहे हो, कर ज़्यादा रहे हो, kind of a situation. Also कुछ लोगों का यहाँ पे आपको पानी ज़्यादा पीना चाहिए या आपका जो स्लीपिंग हैबिट्स है वो बहुत ख़राब है, आप टाइम से सोते नहीं हो, टाइम से उठते नहीं हो, या आपको प्रॉपर नींद की नींद नहीं आती है। Something to do with your sleeping and your water, जिसका आपको चेक करना है, आपका डाइट आपको चेक करना है। Um, कुछ लोगों का ब्लड प्रेशर अगर है, डायबिटीज़ है, वो आपको चेक में रखना है। लाइफस्टाइल डिजीजेज, स्ट्रेस वगैरह रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स होता है इंसान को, वो सारा जो भी अगर आपको कुछ भी है यहाँ पे, उसका आपको चेक करना है, because you are doing something which is लाइक आप खुद का ख्याल नहीं रख रहे हो, आप खुद के बॉडी पे, खुद के माइंड पे प्रेशर डाल रहे हो। Um, सो देखते हैं आपके लव सिचुएशन में AQUARIUS. First of all I see, I see reconciliation and like obviously हर किसी का रिकन्सिलिएशन तो नहीं हो सकता, but maximum majority I see यहाँ पे एक रिकन्सिलिएशन एनर्जी है AQUARIUS. आप kind of, um, and I think इस सिचुएशन में आप ज़्यादा एक्शन ले रहे हो आपके पर्सन से। सो मे बी रैंडमली आप किसी को text, I am hearing drunk text, drunk call, I don't know, um, maybe आप कर रहे हो किसी को रैंडमली टेक्स्ट कर रहे हो अपने किसी पास्ट पर्सन को, या मे बी आप रैंडमली मिलने जा रहे हो, या आप कुछ, कुछ ना कुछ आप कर रहे हो, लाइक आपका कुछ एक्शन है जो काइंड ऑफ रिकन्सिलिएशन के तरफ एनर्जी को पुश कर रहा है, जो काइंड ऑफ, um, एक रिकन्सिलिएशन का होप फिर से <clears throat> जगा रहा है आपके सिचुएशन में। आप कुछ लोगों के लिए मे बी आप डायरेक्टली कम्युनिकेट कर रहे हो, कुछ लोगों के लिए मे बी आप किसी को गलती से टेक्स्ट या कॉल कर रहे हो, कुछ लोगों के लिए आप इस पर्सन से मिलने जा रहे हो, कुछ लोगों के लिए आप अपने फ्रेंड्स को भेज रहे हो, सोशल मीडिया स्टॉक कर रहे हो। आई डोंट नो आप क्या कर रहे हो, बट आप कुछ कर रहे हो DECEMBER में जो काइंड ऑफ एक रिकन्सिलिएशन को अंजाम दे भी सकता है, चांसेस है। नाउ, um, बट मैं कह दूँ, अगर आपका सिचुएशन रिकन्सिलिएशन जैसा नहीं है फिर ये सब ट्राई मत करना। डोंट थिंक कि इस रीडिंग को देख के you will go and text and reconciliation हो जाएगा, नहीं। I am just saying that जिन लोगों का रिकन्सिलिएशन वाला सिचुएशन है, लाइक आप, लाइक आप दोनों सेम चीज़ चाह रहे हो, आप दोनों सेम पेज पे हो, ये उन लोगों के लिए है, देयर इज़ अ चांस। बाकियों के लिए what I am seeing here is there is a new beginning जो आप कर रहे हो। There is a love offer जो आ रहा है फ्रॉम समबडी, पास्ट पर्सन हो सकता है, न्यू पर्सन भी हो सकता है। This is a love offer जो आ रहा है, जो आपको कंफ्यूज करेगा, जो आपको सोचने में मजबूर करेगा कि क्या करें, एक्सेप्ट, रिजेक्ट, क्या इस, अ, ऑफर में स्टेबिलिटी है, क्या ये पर्सन का नज़रिया सेम है, क्या ये पर्सन सेम पेज पे है, क्या ये पर्सन का मेरे जैसा ही थॉट प्रोसेस है, क्या ये पर्सन सेम चीज़ें चाहते हैं। ये ऑफर आपके ज़िंदगी में बहुत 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 सारा सवाल पैदा करेगा।
चांसेस आर पहले ही आपका रिएक्शन हो कि आप भागने की कोशिश करो, because I feel somehow AQUARIUS इस दौरान आपका जो एनर्जी है, um, लव के मामले में वो काइंड ऑफ कमिटमेंट फोबिक है। आप कमिटमेंट से डर रहे हो, आप प्रोमिसेस से डर रहे हो, because I feel number one आपको आइडिया नहीं है आप एग्जैक्टली क्या चाहते हो अपने फ्यूचर में। जो लोग सिंगल्स हो, मैं उन, उन लोगों की बात कर रही हूँ। नंबर टू, um, आपको डर है, आप काइंड ऑफ, ये आपका डिफेंस मैकेनिज्म है, आप काइंड ऑफ अपने हार्ट स्पेस को प्रोटेक्ट करना चाहते हो। आप गलत, अ, लोगों के साथ नहीं रिलेशनशिप में जाना चाहते हो या आप गलत लोगों को चूज़ नहीं करना चाहते हो, आप लव में और गलतियाँ नहीं करना चाहते हो, जिस वजह से क्या होता है, कोई भी इंटेंस फीलिंग जब आपको आने लगे, कोई भी इंटेंस कनेक्शन, इंटेंस पर्सन जब भी आपके सामने आने लगे, आप भागने लगते हो, दौड़ने लगते हो, आप बस हाल छोड़ देते हो। दिस इज समथिंग, ये आपका शैडो साइड है जिस पे आपको वर्क करना है, जिस पे आपको ध्यान देना है कि कहाँ से ये फीलिंग्स पैदा हो रहे हैं, कहाँ से ये डर आ रहा है, कहाँ से ये टेंडेंसी आ रही है कि मैं भाग जाऊँ, मुझे सामना नहीं करना, मुझे नहीं जानना, नहीं इंटरेस्ट है मेरा, क्यों आ रहा है? क्या ये आपका लॉजिकल डिसीजन है कि मुझे इस मामले में कंसंट्रेट करना है जिस वजह से मुझे लव नहीं चाहिए या जिस वजह से मुझे अपनी फीलिंग्स को यू नो स्विच ऑफ करना है? अगर वैसा है तो ठीक है, बट अगर इस वजह से है कि मुझे नहीं पता क्यों बट मुझे डर लग रहा है, मैं सामना नहीं कर सकता, देन उसमें प्रॉब्लम है that you need to recognise, you need to acknowledge AQUARIUS. Okay, जिन लोगों का रिकन्सिलिएशन दिख रहा है मुझे, I see that this is happening very fast. कुछ एक कम्युनिकेशन या एक क्लैरिटी आ रहा है जो बहुत ही जल्दी इस कनेक्शन को रिकन्सिलिएशन पे लेके जा रहा है किसी पास्ट पर्सन के साथ, जो बहुत ही जल्दी इस कनेक्शन में कंप्लीटली यू टर्न, अ, दिखाई दे रहा है, जिस वजह से कुछ एक कम्युनिकेशन या कुछ एक इन्फॉर्मेशन जो आप दे रहे हो अपने पर्सन को, आपके पर्सन दे रहे हैं आपको, आप दोनों को कोई म्यूचुअल फ्रेंड दे रहा हो, सोशल मीडिया से मिल रहा हो, does not matter. Um, AQUARIUS, I feel आपके लव सिचुएशन में you have to give time, patience. आपको पहली बात तो there is a lot of shadow energies जो आपको हील करना है, जो आपको फेस करना है। बहुत सारे फियर्स है, ट्रॉमाज है, पास्ट बैगेजेस है जो आप साथ में लेके चल रहे हो। मे बी आपको समझ में नहीं आ रहा है, मे बी आपको लग रहा है कि नहीं I am ready, but I assure you जब भी कोई इंटेंस कनेक्शन आएगा आपके सामने, न्यू कनेक्शन वगैरह, आप भाग जाओगे, आप डर जाओगे, कंफ्यूज्ड फील करोगे।
Okay, okay, let's see, um, जो लोग किसी से डील कर रहे हो उस पर्सन की एनर्जीज क्या है। Mm-hmm. We have two cards. We have the Page of Wands reversed. We have the Page of, sorry, Page of Swords reversed, Page of Wands reversed. Wow. This person is kind of, wow. ये जो भी पर्सन है AQUARIUS, ये पर्सन काइंड ऑफ आपसे भाग रहे हैं या मुंह मोड़ रहे हैं। Let's see what is going on. Um, इस पर्सन का एनर्जी में भी क्लोज्ड ऑफ लग सकता है आपको, या आपको लग सकता है ये पर्सन पहले जितना ओपनली बात करते थे या, um, पहले जितना हंसी मजाक करते थे अब वो नहीं करते हैं या थोड़े से क्लोज्ड ऑफ है। This person is just tired. Um, AQUARIUS, why is your energy so tiring? I don't know. DECEMBER में आप क्या कर रहे हो जो now I am feeling tired. <laughs> I don't know why. Okay, so ये जो पर्सन है आपके AQUARIUS, ये पर्सन गुस्सा है या फिर ये पर्सन, um, आपको समझ नहीं पा रहे हैं। Now, I'm telling you this because, um, maybe ऐसी, ऐसा होने का कोई रीज़न नहीं है, बट आपके पर्सन के नज़रिए से मैं आपको बता रही हूँ। So take it however it resonates. ये पर्सन आपको समझ नहीं पा रहे हैं। Um, इस पर्सन को इस कनेक्शन पे भरोसा नहीं है। There is a lot of imbalance, there is a lot of issues here. Trust issue हो, कमिटमेंट इशू हो, um, whatever issues, but यहाँ पे इश्यूज है। ये person kind of forward move करने की कोशिश कर रहे हैं, अभी तक किए नहीं हैं। आई फील इस वक्त ये पर्सन एक इमोशनल जगह पे है। आ, इस, इस पर्सन के बहुत सारे, अम, कंप्लेंट्स हैं आपके खिलाफ। ये पर्सन बहुत कुछ कंप्लेंट करना चाहते हैं आपके खिलाफ, आपके साथ, यू नो, एक गुस्सा है, एक दबा हुआ इमोशन है, एक emotional, uh, kind of a situation है ये, जहाँ पे ये पर्सन बहुत सारा इमोशंस आपको दिखाना चाहते हैं, बट इस पर्सन को लगता है कि दिखा के कोई फ़ायदा नहीं है, बिकॉज मे बी ये पर्सन मजबूर है या फिर मे बी आप इस पर्सन को समझोगे नहीं, जिस वजह से ये पर्सन डिसाइड कर रहे हैं to move forward, to, to start a new chapter. Maybe ये अपने ऑप्शंस को ओपन रखने के बारे में सोच रहे हैं। अभी तक इन्होंने ओपन रखा नहीं है या अभी तक ये मूव ऑन किए नहीं है, बट ये सोच रहे हैं बिकॉज इनको लगता है that AQUARIUS does not care, AQUARIUS को फ़र्क नहीं पड़ता है, या AQUARIUS लाइफ में आगे बढ़ गया है, या AQUARIUS, um, काइंड ऑफ सीरियस नहीं है मेरे बारे में। सो, ये पर्सन काइंड ऑफ हिम्मत जुटा रहे हैं to move forward, to move on. I don't see कि ये पर्सन रेडी है कम्युनिकेट करने के लिए, या आई डोंट सी ये पर्सन ओपन है कि आप कुछ भी कहो एंड ये पर्सन काइंड ऑफ आपको सब आके बता दे इनके फीलिंग्स के बारे में। अगर आप चाहते हो कि ये पर्सन बताए, आई थिंक आपको पहला एक्शन लेना पड़ेगा, पहला स्टेप लेना पड़ेगा एंड आपको बहुत ज़्यादा पेशेंस रखना पड़ेगा इस पर्सन के साथ। अगर आप सोच रहे हो कि एक बार बात करने से ये पर्सन आपको सब कुछ बता देंगे तो वैसा नहीं हो सकता। There is a lot of hidden emotions, बहुत सारे इमोशंस है, बहुत सारे तकलीफ़ है, कंप्लेंट्स है आ, जो ये पर्सन करना चाहते हैं आपसे, बट मे बी अपने गुस्से के लिए नहीं कर रहे हैं, मे बी अपने ईगो के लिए नहीं कर रहे हैं, मे बी अपने I don't know, maybe अपने just trust issues, commitment issues के लिए नहीं कर रहे हैं। So that is how it feels here, ठीक है। अगर मैं जोडियाक की बात करूँ, मेरे पास है Cancer, Scorpio, Capricorn, Aries, Taurus, Pisces, Sagittarius, Gemini and Libra. Okay, let's move on. Um, देखते हैं आपका करियर सिचुएशन में हम लोग क्या देख सकते हैं। Let's see your career situation. Mm-hmm. Let's see your career situation. Okay. We have the Seven of Cups reversed. किसी को यहाँ स्ट्रेस के वजह से कुछ हैबिट्स आपने इनकलकेट किया है, जैसे स्मोकिंग वगैरह, डेफिनेटली AQUARIUS, उस पर चेक करो that you are not doing it. You know, आप खुद का um, ख्याल रख रहे हो बेसिकली। लेट्स सी आपका, उप्स, आपका career. Hmm, I see impatience, I see जल्दबाजी। क्यों? I don't know. Now first of all, as I already said पहले, AQUARIUS इस दौरान, इस महीने या इस 15 टू 31 बेसिकली बहुत बिजी, बहुत बिजी जाएगा आपका करियर सिचुएशन, चाहे वो आपका पढ़ाई हो, चाहे वो आपका जॉब हो, बिजनेस हो, जो भी हो। बहुत सारे लोगों के साथ आपको डील करना पड़ेगा, तरह तरह के लोगों के साथ, ऑर्डर्स के साथ, कस्टमर्स के साथ, सिलेबस वगैरह सब कुछ you know बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है, टेंशन है, हार्ड वर्क है, यू नो लोड है काम का। Okay, so I also see here that आप जितना काम कर रहे हो आपको उतना रिकॉग्निशन या रिवॉर्ड भी मिल रहा है। सो ऐसा नहीं है आपका काम फालतू जा रहा है या ऐसा कुछ। आई सी दैट आपको उतना ही अप्रिसिएशन um, मिल रहा है या पैसा, इनकम, बोनस वगैरह आपको सब कुछ मिल रहा है अपने काम, अपने हार्ड वर्क के वजह से। कुछ लोग में भी आप अच्छा नंबर स्कोर कर रहे हो, आपका एग्ज़ाम अच्छा जा रहा है बिकॉज आप हार्ड वर्क डाल रहे हो। Also for some of you आप इस टाइम पे बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल हो AQUARIUS। I don't feel that okay, कुछ लोग हो सकते हैं आपके आसपास जो आपको बहकाने की कोशिश करे, जो आपको चीज़ें समझाने की कोशिश करे, जो आपको अपने जगह से डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश करे, but AQUARIUS I feel that आप एक बहुत ही प्रैक्टिकल माइंडसेट में हो, जहाँ पे आप लोगों के बातों में नहीं आ रहे हो, जहाँ पे आप आप कॉन्फिडेंट हो कि आप क्या कर रहे हो, क्या करना चाहते हो। ज़्यादा से ज़्यादा टाइम आई सी दैट आप अपने ऑफिस में, अपने आ, काम में बिता रहे हो, ना ही आप दूसरों के साथ बिता रहे हो। And I don't I I see that आप ड्रामा वगैरह को ज़्यादा एंटरटेन नहीं कर रहे हो अपनी लाइफ में इस वक्त। फॉर सम ऑफ यू आप मेहनत करके किसी टारगेट हिट कर रहे हो या आपका कोई विश है, कोई टारगेट है जो आप फुलफिल कर रहे हो, जिससे आप काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फाइड हो, जिससे आप काफ़ी ज़्यादा हैप्पी हो। कुछ लोग आपको हेल्प मिल सकता है किसी से, आपके किसी कलीग, आपके किसी पार्टनर से, आपके किसी क्लासमेट से या टीचर या बॉस से। एंड ये हेल्प में भी फिनेंशियल हेल्प है या फिर आपका बेसिकली आपका काम में आपको हेल्प मिल रहा है। ऑल्सो कुछ लोग यहाँ पे ग्रुप में काम कर रहे हो, group activity, group project, and उसमें I feel that be very careful कि कोई आपके मेहनत का अप्रिसिएशन uh, अपने घर नहीं लेके जा रहा है। सो, अगर आप ग्रुप में काम कर रहे हो, बी वेरी क्लियर कि आपका काम क्या है एंड उसके लिए आप क्या डिमांड, क्या चार्ज करोगे। So be very clear with that कि आप किसी को इमोशनली हेल्प कर, करने ना uh, जा रहे हो, you know, because I feel अगर आप इमोशनल हो गए लोग आपका फ़ायदा उठाने लगेंगे। सो, इस टाइम पे AQUARIUS बी वेरी प्रैक्टिकल जो आप हो, हार्ड वर्किंग जो आप हो, आप बहुत लॉजिकल हो, आप लॉजिकली चीज़ों को हैंडल भी कर रहे हो, बिजी हो, टारगेट हिट कर रहे हो, टारगेट यू नो अपना फोकस जो है बना के रख रहे हो एंड उस हिसाब से आप रिकॉग्निशन, रिवॉर्ड या मनी, फाइनेंसेस आपको मिल भी रहा है। सो ओवरऑल काफ़ी सेटिस्फैक्टरी है आपका career situation. So that is what I see for you AQUARIUS. And अगर ये रीडिंग आपको अच्छी लगी then please do like, share and subscribe to the channel. Be a part of the family. मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट रीडिंग में। Till then, take care and goodbye.